Hlw friends, तो आज हम Bsc first year chemistry का unit 4 जो देख रहे हैं, Introductory Medicinal chemistry। तो आज हम उसमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है दर्दनाशक एजेंट आपका क्या होता है, ठीक है, और आपका जैसे Anti - Inflammatory Agents क्या होता है, ज्वरनाशक एजेंट क्या होता है, एंटीबायोमेटिक एजेंट क्या होता है, तो सब कुछ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, चारों बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ज़्यादातर पूछे जाते हैं। तो देखो आज हम इन चारों के बारे में देखेंगे बहुत ज़्यादा आसानी से। तो चलो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखना क्योंकि वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं। बात करें दर्दनाशक एजेंट, नाम से क्या पता चला है, नाम में ही इसके अर्थ छुपा है, दर्द का नाश करने वाला एजेंट, मतलब ऐसा, ऐसा ड्रग, ऐसी दवा जो क्या करे आपके दर्द का नाश कर दे, उसे Analgesies Agents कहते हैं। तो देखो आप पढ़ो आगे, आपकी थ्योरी भी वही लिखी होगी कि ऐसी सारी औषधियाँ, या आप इंग्लिश में कह सकते हो ड्रग्स, ऐसी सारी औषधियाँ या ड्रग्स जिनमें पीड़ा का निवारण होता है, दर्द का निवारण होता है, दर्द का मतलब, ठीक है, दर्द का निवारण होता है, दर्द को आपको ठीक किया जाता है, तो वो क्या कहलाती है, दर्दनाशक एजेंट, एनाल्जे-, Analgesies Agents, ठीक है। तो आपकी दर्दनाशक एजेंट क्या होती है, ऐसी सारी औषधियाँ ड्रग्स जिनमें पीड़ा का निवारण होता है, दर्दनाशक एजेंट कहलाती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कह रहा वास्तविक दर्दनाशक एजेंट वो होते हैं जो केवल उन्हीं औ-, औषधियों को कहते हैं, ठीक है। दर्दनाश, वास्तविक दर्दनाशक केवल उन्हीं औषधियों को कहते हैं जिनमें बिना निद्रा तथा अचेतना उत्पन्न किए दर्दनाश हो जाए। मतलब सिंपल सा आपकी बात है कि देखो जब आपको दर्दनाशक, ये जो आपकी Analgesies Agents है, अगर आपको ये वाली दवा दी जा रही है, ठीक है, अगर आपको ये वाली दवा दी जा रही है तो आपका क्या होना चाहिए, जब आपको ये दवा दी जाए, जब आपको ये दवा दी जाए तो आपको फ़ायदा तो मिले, फ़ायदा भी मिले, और क्या हो आपको, जैसे आप कोई कोई दवा खाते हो तो उस पर आपको नींद, नींद बहुत ज़्यादा आने लगती है, ठीक है, अचेतना एकदम मतलब बहुत ज़्यादा नींद आने लगती है, तबीयत तो सही हो जाती है लेकिन नींद बहुत आती है, तो वो चीज़ नहीं होनी चाहिए, वही आपके दर्दनाशक एजेंट कहलाते हैं। तो देखो क्या कहा गया, वास्तविक दर्दनाशक एजेंट वही हैं जो केवल क्या करे, जिनमें बिना निद्रा अथवा अचेतना उत्पन्न किए दर्द का नाश हो जाए, ठीक है। दर्दनाश मतलब दवा आपका जो दर्द है वो क्या हो जाए, खत्म हो जाए, ठीक है, दर्द जो हो आपका वो खत्म हो जाए, सर दर्द पैर दर्द जो भी हो तो वो खत्म हो जाए, ठीक है। तो एग्जाम्पल देखते हैं, एग्जाम्पल है आपका एसिटिल सैलिसिलिक अम्ल, ठीक है, एसिटिल सैलिसिलिक अम्ल जो है ये आपका दर्दनाशक एजेंट का एग्जाम्पल है, ठीक है। अब इससे आप क्या कर सकते हो, दर्द का नाश कर सकते हो। ये क्या करता है, आपको अगर खाओगे तो इस तो निद्रा और अचेतना भी नहीं आएगी, ठीक है, और आपका क्या होगा, दर्द का नाश भी हो जाएगा। तो ये पहला नंबर था दर्दनाशक एजेंट। अगला देखते हैं, अगला नंबर हमारा ज्वरनाशक एजेंट, Antipyretic Agents, ठीक है, इंग्लिश में कहते हैं Antipyretic Agents. तो ज्वरनाशक, इसका भी नाम से पता चला है ज्वर का नाश करने वाला, ज्वर का नाश करने वाला। ज्वर क्या होता है आपका, जैसे बुखार, ज्वर को बुखार कहते हैं, ठीक है। तो ज्वरहारी औषधियाँ मतलब ज्वर को हार कर, हराने वाली, मतलब हिंदी में मतलब समझो आप डायरेक्ट लिख सकते हो ज्वर को खत्म करने वाली औषधियाँ, ज्वरा अवस्था या कह सकते हो बुखार, ठीक है, बुखार फीवर कुछ भी कहो। तो देखो ज्वरहारी औषधियाँ जो बुखार में प्रयोग करने पर शरीर के ताप को कम करके उसे पुनः साधारण अवस्था में ले आती है, ज्वरनाशक एजेंट कहलाती है। क्या बात हुई? देखो सीधा सीधा बात यह है कि आपकी जो ज्वरनाशक एजेंट होते हैं, Antipyretic Agents होते हैं, ये क्या करते हैं, आपका बुखार कम करते हैं, मतलब कि शरीर के ताप को, जो आपका शरीर का ताप बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है उसे कम करके पुनः उसी अवस्था में ले आती हैं, वो ज्वरनाशक एजेंट कहलाते हैं। देखो ज्वरहारी औषधियाँ ज्वरावस्था या कह सकते हो बुखार में प्रयोग करने पर शरीर के ताप को कम करके उसे पुनः साधारण अवस्था में ले आती हैं, ज्वरनाशक एजेंट Antipyretic Agents कहलाती है। एग्जाम्पल देखते हैं, एग्जाम्पल आपका एस्प्रिन हो गया, पैरासीटामोल हो गया। तो आप देखते हो जैसे आपको बुखार आ गया, आपने क्या किया, तुरंत पैरासीटामोल खा लिया, जिससे आपका बुखार क्या हो गया, कम हो गया, और आपका जो ताप पहले शरीर का ज़्यादा बढ़ गया था वो पुनः उसी अवस्था में आ जाएगा, ठीक है। तो आप हमेशा पैरासीटामोल खा लेते हो। तो देखो ये एस्प्रिन होती है जिसका फॉर्मूला होता है एस्पिरिन का, और ये होता है पैरासीटामोल आपका, ठीक है। तो पैरासीटामोल और एस्पिरिन हम खाते हैं जब आपका बुखार आ जाता है हमें। तो देखो हमने देखा ज्वरनाशक एजेंट क्या है, जो कि शरीर के ताप को कम कर देती है, ऐसी दवाएं होती हैं, ऐसे ड्रग होते हैं, ठीक है। ये होती है ज्वरनाशक एजेंट, Antipyretic Agents, ठीक है। तो अब अगला नंबर देखते हैं, अगला कौन सा है देखते हैं। अगला नंबर है आपका एंटी, Anti - Inflammatory Agents, ठीक है। Anti - Inflammatory Agents है आपका। ये क्या होते हैं इन्हें भी देखते हैं ध्यान से। देखो ये क्या होते हैं आपके, ये ऐसे ड्रग कैसे ड्रग होते हैं देखते हैं। इसमें दर्द और सूजन के लिए प्रयोग किया जाता है। इसे क्या किया जाता है, दर्द और सूजन के लिए। अगर आपको दर्द है कहीं पे या सूजन, आप सूजन आ गई, ठीक है, सूजन आ गई है, तो उसके लिए आप Anti - Inflammatory Agents को प्रयोग कर सकते हो। एग्जाम्पल आपका डिक्लोफेनेक और पैरासीटामोल। पैरासीटामोल भी आपकी इस पे काम आएगी दर्द और सूजन में, और डिक्लोफेनेक, ठीक है, आपकी यह Anti - Inflammatory Agents है, तो देख सकते हो आप। और आपका ये भी है आई ब्यूप्रोफेन, ठीक है, तो देख सकते हो ये आपका इसका स्ट्रक्चर होता है, इसे भी आप इसमें Anti - Inflammatory Agents के रूप में कार्य करा सकते हो, ठीक है। तो ये भी Anti - Inflammatory Agents है आपका, ये देख सकते हो, ठीक है। तो देख सकते हो ये आपका क्या है, Anti - Inflammatory Agents है। एग्जाम्पल आप देख सकते हो डिक्लोफेनेक, पैरासीटामोल और ये, ठीक है, आईब्यूप्रोफेन, ठीक है। तो देख सकते हो ये आपकी होती क्या, Anti - Inflammatory Agents. क्या करती है ये, दर्द और सूजन को, मतलब दर्द और सूजन का नाश करती है, दर्द और सूजन के लिए ये प्रयोग में ली जाती है Anti - Inflammatory Agents. अब अगला नंबर देखते हैं क्या होता है। अगला नंबर हमारा प्रतिजैविक एंटीबायोटिक, ठीक है। एंटीबायोटिक क्या होता है, देखो वे रासायनिक पदार्थ जो सूक्ष्म जीवाणुओं द्वारा उत्पन्न होते हैं, ये एंटीबायोटिक जो होते हैं सूक्ष्म जीवाणुओं द्वारा उत्पन्न होते हैं, ठीक है।
तथा अन्य सूक्ष्म जीवाणुओं की वृद्धि को रोकते हैं, प्रतिजैविक औषधियाँ कहलाती हैं। क्या बात कही गई? बात कही गई कि ये ऐसे रासायनिक पदार्थ होते हैं जो सूक्ष्म जीवाणुओं, छोटे छोटे जीवाणुओं से प्राप्त होते हैं ये, ठीक है, और जो कुछ जीवाणुओं का ये नाश भी कर देते हैं, उनकी, उनको खत्म भी कर देते हैं, मतलब विष, विषैले होते हैं ये थोड़ा। आगे देखो पढ़ो, या ठीक है, या सिफिलिस के उपचार के लिए खोजा गया उपचार था, ठीक है। और बात करें तो ये मानव के लिए विषैली होती है, ठीक है। ये जो आपका प्रतिजैविक औषधियाँ होती है ये क्या होती है, मानव के लिए आपका क्या होती है, विषैली होती है। तो देखो वही चीज़ बताया गया, वे रासायनिक पदार्थ जो सूक्ष्म जीवाणुओं से उत्पन्न तो होते हैं तथा अन्य सूक्ष्म जीवाणुओं की वृद्धि को रोकते हैं या उसको नाश भी कर देते हैं, मतलब कि इतनी ज़्यादा विषैली होती है कि उसका नाश और जीवाणुओं की वृद्धि को रोक भी सकते हैं और उनका नाश भी कर सकते हैं। प्रतिजैविक औषधि या एंटीबायोटिक औषधि या एंटीबायोटिक ड्रग्स या एंटीबायोटिक मेडिसिन कहलाती हैं, ठीक है। और इसका प्रयोग कहाँ होता है, यह सिफ, सिफिलिस के उपचार के लिए खोजा गया उपचार था, ठीक है। ये सिफिलिस था जिसका आपको उपचार करना था, तो उसके लिए आपको प्रतिजैविक औषधियाँ खोजी गई थी, एंटीबायोटिक, ठीक है, जिनका जो कहाँ पाई जाती थी, जो आपका जीवाणुओं में उससे उत्पन्न होती थी, ठीक है। कौन सी आपकी सिफिलिस के, सिफिलिस रोग के उपचार के लिए, ठीक है। तो देख सकते हो इसका एग्जाम्पल है सेल्वरसैन, तो ये इसका होता है सेल्वरसैन जो है, ये आपका स्ट्रक्चर देख रहे हो सेल्वर, सेल्वरसैन का A S double bond A S, ये आपका है, ठीक है, इस पर ये बंद होता है, ठीक है। तो देख सकते हो ये सेल्वरसैन है और ये मानव के लिए विषैली होती है, ठीक है, मानव के लिए विषैली होती है प्रतिजैविक औषधि या एंटीबायोटिक। तो एंटीबायोटिक हमने देखा क्या होता है, इस पे, इस पे ये जीवाणुओं से उत्पन्न होती है और कुछ जीवाणुओं की वृद्धि को भी ये रोकती है, ठीक है, उसके लिए विषैली होती है। यह सिफिलिस के उपचार के लिए खोजा गया उपचार था, देख सकते हो एग्जाम्पल है सेल्वरसैन, ठीक है। तो ये बात थी, हमने देखा एकदम आसानी से आपका दर्दनाशक एजेंट क्या है, प्रतिजैविक एजेंट, सब कुछ बहुत ज़्यादा आसानी से देखा, ठीक है। तो ये unit 4 का आपका लेक्चर था, तो आप और भी लेक्चर जाके देख सकते हो, आपको प्लेलिस्ट पे मिल जाएंगे वीडियो। और हमारी यूनिट 1 से यूनिट 8 तक पूरी कंप्लीट हो चुकी है, तो आप जाके प्लेलिस्ट पे चेक कर सकते हो। तो भाई वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। Okay, thanks for watching this video.